हेलो गाइस सो आज हम आपको बताने जा रहे हैं साड़ियों से ड्रेसेस बनाना। सो इस तरह की साड़ियाँ जिनमें बॉर्डर आती हैं, साथ में लाइनिंग होती है। गाइस इन साड़ियों के बॉर्डर को आप सेपरेट करके जो बीच वाला लाइनिंग का पार्ट है, उससे आप एक खूबसूरत सी अनारकली ड्रेस बना सकते हैं। साथ ही साथ इसके बॉर्डर को नीचे साइड में आप अटैच कर सकते हो कुछ इस तरह से। रेफरेंस के लिए मैं पिक्चर डाल देती हूँ। सो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो, इस ड्रेस में लहरिया वाले पार्ट को कलियों में डिवाइड करके ऐड कर दिया गया है और बॉर्डर पार्ट को नीचे साइड में ऐड करके इसकी लेंथ को भी बढ़ा दिया गया है। काफ़ी खूबसूरत लग रहा है ये डिज़ाइन। सो गाइस आप अपने लेंथ के अकॉर्डिंग, अपने हाइट और साइज़ के अकॉर्डिंग आप इसे डिज़ाइन कर सकते हो। आपको स्लीवलेस रखना है या स्लीव के साथ, ये ओनली डिपेंड्स ऑन यू. साथ ही साथ आप इसके साथ प्लेन दुपट्टा ही कैरी करो, क्योंकि प्लेन दुपट्टा इसके साथ बहुत खूबसूरत लग रहा है, क्योंकि सूट काफ़ी हैवी है एंड दुपट्टा प्लेन ही अच्छा लगेगा। सो गाइस हमारी नेक्स्ट जो साड़ी है ग्रीन कलर की, ये खूबसूरत सी साड़ी। इस साड़ी की बात की जाए तो ये बिल्कुल प्लेन साड़ी है, जिसमें एक बहुत ही खूबसूरत सा साइड में बॉर्डर लगा हुआ है। इसके अलावा इस साड़ी में और कुछ भी नहीं, प्लेन साड़ी के ऊपर ये बॉर्डर है। तो आप चाहे जो भी डिज़ाइन कराओ, साथ में इस बॉर्डर को भी यूज़ करो। तो रेफरेंस के लिए मैं एक पिक्चर आपके साथ शेयर करूँ। इसके प्लेन भाग को बहुत ही खूबसूरत तरीके से अंग रखा स्टाइल में डिज़ाइन किया गया है। सो गाइस नीचे में जो है गैदरिंग वाली ड्रेस बनाई गई है, इसके टॉप पार्ट पर अंग रखा स्टाइल किया गया है। साथ ही लेसेस से इसको काफ़ी अच्छे से हाईलाइट किया गया है। स्लीव पर डबल बॉर्डर दे करके एक यूनिक डिज़ाइन बनाई गई है एंड वी नेक में इस अंगरखा डिज़ाइन को कंप्लीट किया गया है। तो गाइस हमारी नेक्स्ट जो साड़ी है ये वाइट कलर की बहुत ही खूबसूरत फ्लोरल साड़ी है।
इस साड़ी में
ब्लाउज को काफ़ी अच्छे से हाईलाइट किया गया है, जो कि बिल्कुल फ्लावर प्रिंट में है एंड साड़ी प्लेन वाइट है। साथ ही साथ थोड़े बहुत इसमें फ्लावर्स बने हुए हैं। अगर आपके पास बिल्कुल प्लेन वाइट साड़ी है एंड साथ में ऐसा फ्लोरल बॉर्डर या फिर ब्लाउज़ है तो आपको कुछ इस तरीके से इसे डिज़ाइन कराना चाहिए। सो जैसा कि आप इस फोटो में देख सकते हो गाइस, इस फोटो में इस ड्रेस साड़ी के प्लेन भाग से लॉन्ग गाउन बनाया गया है एंड ब्लाउज़ के पार्ट से इसमें एक बहुत ही प्यारी सी क्रॉप जैकेट बनाई गई है, जिसके स्लीव पार्ट पर एंड जैकेट में कोई लाइनिंग अटैच नहीं की गई है।
को।
सो ये काफ़ी सी थ्रू लुक दे रहा है एंड बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो आप साड़ी के बॉर्डर को या फिर पल्लू के पार्ट को या फिर ब्लाउज़ को इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। सो गाइस हमारी नेक्स्ट साड़ी ये ब्लू कलर की साड़ी है, जिसे हम आपने देखा होगा मम्मियाँ काफ़ी यूज़ करती थी ये साड़ी। तो इस साड़ी का रीयूज़ मैं आपको बताती हूँ कि सबसे पहले अगर आपके पास एक रंग की साड़ी है या फिर डबल शेड की साड़ी है, आप इसे सेपरेट कर लो। लाइट शेड के पार्ट को या फिर डार्क शेड के पार्ट को आप एक एक करके कलियों में भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास सिंगल कलर की साड़ी है तो आप इसे सिंगल कलर में ही कलियों में यूज़ कर सकते हैं। तो मैं रेफरेंस के लिए एक पिक्चर डाल रही हूँ।
यहाँ साड़ी के पार्ट को आप कलियों में भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप गैदरिंग वाली लॉन्ग गाउन भी बना सकते हैं। साथ ही साथ इसके पल्लू के पार्ट को बहुत ही स्टाइलिश तरीके से हाफ़ जैकेट के रूप में यहाँ पर ऐड किया गया है। आप चाहो तो फुल जैकेट भी आप बना सकते हो। तो हाफ़ जैकेट बनाने से ये बहुत ही अच्छा इंडो वेस्टर्न लुक दे रहा है। तो गाइज़ इस तरीके से आप इस साड़ी को बहुत ही खूबसूरत
और प्यारा लुक दे सकते हो।
सो गाइज़ इस तरह से हमारी जो नेक्स्ट साड़ी है, वो है ग्रीन कलर की साड़ी, जिसमें गोल्डन बॉर्डर लगी हुई है एंड साथ ही गोल्डन पल्लू है।
यहाँ मैं ये बताना चाहती हूँ गाइज़ आप इस तरह की साड़ियों को कई तरीके से यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं जो यहाँ बता रही हूँ, मैं सिर्फ एक रेफरेंस पिक आपको दे रही हूँ, अदरवाइज़ एक साड़ी को आप कई तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो इस साड़ी की बॉर्डर को हम सेपरेट कर लेंगे एंड then आंचल पार्ट को सेपरेट करके जो बीच की बूटियों वाली पार्ट है, उस पार्ट से हम एक Indo western kind of look दे सकते हैं। सो रेफरेंस के लिए मैं एक पिक्चर ऐड करूँगी जिसमें हमने साड़ी के सारे पार्ट्स को अच्छे से यूज़ किया हुआ है। सो आप देख सकते हो गाइस इस ड्रेस को कॉलर के साथ इस लुक को कंप्लीट किया गया है, जिसमें बेल स्लीव है, पफ स्लीव है एंड साथ ही साथ इसके पल्लू पार्ट को भी यूज़ किया गया है। इसके बॉर्डर लाइन को फ्रंट कॉलर के साथ साथ लंबाई में इसको यूज़ किया गया है एंड साथ ही साथ इसमें एंकल लेंथ देते हुए इसे काफ़ी अच्छा इंडो वेस्टर्न लुक दिया गया है।
तो guys thank you so much for watching this video and guys मुझे सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत thank you. इसी तरह से आप हमारे साथ बने रहिए, मेरी आने वाली वीडियोस को आप देखिए, लाइक करिए एंड प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड मुझे मोटिवेट करिए कि मैं ऐसी और भी डिज़ाइंस आपके लिए लाती रहूँ। तो thank you so much, bye bye.